Hello my dear students, welcome to ATP Star Kota. बच्चों, carbon and its compound के चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं और आज बात करते हैं homologous series की। तो जब हम ये प्रीफिक्स यूज करते हैं होमो, शायद आपने ये दो प्रीफिक्स सुने होंगे, homo, hetero, homogeneous solution, heterogeneous solution, बहुत कॉमनली यूज टर्म्स हैं। तो होमो जब यूज करते हैं वहां पर कुछ ना कुछ क्या होनी चाहिए, सिमिलैरिटी होनी चाहिए, कोई यूनिफॉर्मिटी होती है, सिमिलैरिटी होती है, तब हम क्या बोलते हैं, होमो। और अगर चीजें डिफरेंट होती हैं तब हम यूज करते हैं हेट्रो। तो यहाँ पर हम क्या यूज कर रहे हैं, होमो। It means जिस भी चीज के हम आगे बात करने वाले हैं उन सब में कुछ ना कुछ क्या होगी, सिमिलैरिटी होगी। सीरीज का मतलब होता है arrangement, right. So we have different things और हमने उनको किसी पर्टिकुलर ऑर्डर या किसी पर्टिकुलर बेसिस पर क्या किया है, अरेंज किया है। तो एक एग्जाम्पल से इसको समझते हैं। सपोज मैं आपको बोलूं कि चलो, uh, let's say first five alkanes के फॉर्मूले लिखो। अब मैंने आपको लास्ट वीडियो में एल्केन का जनरल फॉर्मूला बताया था, क्या होता है, C N H two N plus two, right, where N is the number of carbon atoms. तो अगर मैं फर्स्ट फाइव एल्केन्स का जनरल, फर्स्ट फाइव एल्केन्स का फॉर्मूला लिखना है तो हम क्या रखेंगे, एन की वैल्यू वन टू थ्री फोर फाइव और उस हिसाब से क्या बना देंगे, फॉर्मूले बना देंगे। तो पहले एल्केन का फॉर्मूला हो जाएगा सी एच फोर, नेक्स्ट हो जाएगा सी टू एच सिक्स, फिर आ जाएगा सी थ्री एच एट, फिर आ जाएगा सी फोर एच टेन और लास्ट में आ जाएगा सी फाइव एच ट्वेल्व, राइट। तो इस तरीके से हम फर्स्ट फाइव एल्केन के क्या कर सकते हैं, फॉर्मूले बना सकते हैं। आप पांच लिख सकते हो, आप दस लिख सकते हो, आप पंद्रह लिख सकते हो, आप कितने भी लिख सकते हो, आपके पास क्या है, उसका जनरल फॉर्मूला है। अब अगर इनकी हम बात करें तो ये एक अरेंजमेंट हो गया ना, हमने एक पर्टिकुलर ऑर्डर पे, कौन सा order, increasing number of carbon atoms या बोल सकते हो इंक्रीजिंग मास के ऑर्डर में हमने कंपाउंड्स को अरेंज कर दिया। और ये सारे कंपाउंड्स कैसे हैं, all these are alkanes, all these are saturated hydrocarbons, all of them contain carbon carbon single bond, यानी कहीं ना कहीं ये आपस में क्या हो गए, सिमिलर हो गए, इनमें क्या आ गई, सिमिलैरिटी आ गई। यस, तो जब आप, अ, carbon compounds को, जब आप ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को increasing order of number of carbon atoms या इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ मास में अरेंज करते हो, कौन से carbon compounds, कौन से ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो आपस में सिमिलर है। ऐसा नहीं करना कि एक एल्केन लिख दिया, दो एल्कीन लिख दिए, चार एल्काइन लिख दिए, मिक्स नहीं करना, हेट्रो नहीं बनाना, क्या बनाना है, homologous series. ठीक है, तो हमें अरेंज करना है किसको, similarly constituted carbon compounds, similarly constituted organic compounds. Similarly constituted का मतलब जिनका कॉम्पोजिशन सेम है, all of these are made up of carbon and hydrogen, इनकी प्रॉपर्टीज कैसी हैं, सिमिलर हैं। तो सिमिलर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को जब हम अरेंज करेंगे तो जो अरेंजमेंट निकल कर आएगा उसको हम क्या बोलेंगे, homologous series. जैसे ये क्या बन गई, homologous series of alkanes. ऐसे आप क्या लिख सकते हो, homologous series of alkenes, homologous series of alkynes, homologous series of alcohols, carboxylic acids, aldehydes, ketones. जितने भी क्लासेस हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की, जितनी भी कैटेगरीज हैं उन सब के लिए हम क्या बना सकते हैं, एक homologous series. आई होप समझ में आ गया। यस, तो डेफिनेशन क्या लिखेंगे हम, homologous series what, arrangement of, arrangement of similarly constituted, similarly constituted, similarly constituted मतलब जिसका कॉम्पोजिशन सेम है, similarly constituted organic compounds such that, कैसे, सच that chemical properties कैसी हो, दे हैव सिमिलर, देखो सेम नहीं लिखना, there is a difference between same and similar. Same मतलब आइडेंटिकल, आइडेंटिकल नहीं होंगी, थोड़ा बहुत डिफरेंस तो रहेगा ना, है ना, अलग अलग कंपाउंड्स है, तो क्या लिखोगे, similar. Yes, so such that they have similar chemical properties, similar chemical properties, मैंने शॉर्ट में लिखा है, पूरा लिखना, सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज। और अगर इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो देखो फिजिकल प्रॉपर्टीज बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करती है, जैसे वो मास पर डिपेंड करती है, वो अरेंजमेंट पर डिपेंड करती है, वो स्ट्रक्चर पर डिपेंड करती है, तो काफी सारी चीजों पर फिजिकल प्रॉपर्टीज डिपेंड कर रही होती हैं। तो इनका मास क्या कर रहा है, वैरी कर रहा है, isn't it? Carbon, number of carbon hydrogen बढ़ रहे हैं तो मास भी वैरी कर रहा है, तो फिजिकल प्रॉपर्टी भी क्या करेगी, वैरी करेगी, सिमिलर नहीं होगी। और फिजिकल प्रॉपर्टी ग्रेजुअली चेंज होगी। जैसे इनिशियली हम देखते हैं ना तो कुछ ये जो एल्केन्स मिलते हैं ये गैशियस मिलते हैं, फिर जैसे जैसे मास बढ़ने लग जाता है लिक्विड होते चले जाते हैं, फिर मास और बढ़ने लग जाता है तो सॉलिड होने लग जाते हैं। तो फिजिकल प्रॉपर्टी चेंज तो होती है और एक पैटर्न में चेंज होती है, जैसे मेल्टिंग पॉइंट बढ़ते चले जाएँगे फॉर एग्जाम्पल, है ना, इस तरीके से there is, there is a gradual change in the physical property. Yes, तो such that they have similar chemical properties and physical properties change gradually. Physical properties change gradually down the series. Yes, तो ये क्या हो जाती है homologous series की डेफिनेशन। तो homologous series में क्या ध्यान में रखना है, एक जैसे कंपाउंड्स रखने हैं, मिक्स एंड मैच नहीं करना है, और उनको increasing number of carbon atoms में या इंक्रीजिंग मास में आपको क्या करना है, अरेंज करना है, वो उस पर्टिकुलर क्लास की क्या बन जाएगी, homologous series. अब आप कितने भी मेंबर्स इसमें लिख सकते हो, आप दो मेंबर भी लिख सकते हो, आप दस भी लिख सकते हो। एज आई सेड, जो ये मेंबर्स हैं homologous series के, they are called what, they are called homologs. The members of homologous series are called homologs. Members of homologous series are called homologs. तो ये सारे क्या हैं, I have written fir-, first five homologs of alkane, इस तरीके से बोला जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं हो-, किसी भी homologous series, किसी की भी आप ले लो, एल्कीन, एल्केन, एल्काइन, किसी की भी, उनके जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट पर आते हैं अपन, the general characteristics of homologous series. General characteristics of homologous series.
Right, ये जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, आप किसी पर भी इनको अप्लाई कर सकते हो। तो अपन एग्जाम्पल यहीं पर ये दोबारा लिख लेते हैं। क्या लिखा था हमने? C H four, C two H six, C three H eight, C four H ten and C five H twelve. ठीक है, तो सबसे पहले क्या जनरल कैरेक्टरिस्टिक क्या आ जाएगा भाई? All of them are alkanes, मतलब homologous series के सारे होमोलॉग, सारे मेंबर्स क्या होंगे? They belong to the same family, they belong to the same class of compounds. तो सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक आ जाएगा कि all the homologues belong to the same family. The homologues belong to the same class of compounds, to the same family. आप कुछ भी लिख सकते हो, सेम क्लास ऑफ कंपाउंड्स, यानी सारे एल्केन्स होंगे या सारे एल्कीन्स होंगे या सारे एल्काइंस होंगे, जो भी होंगे सारे एक जैसे होंगे, राइट। दूसरा क्या लिख सकते हैं, देखो और क्या लिख सकते हैं, इन सबका जो जनरल फॉर्मूला होगा सेम होगा। जैसे इन सब पर एक ही जनरल फॉर्मूला अप्लाई हो रहा है, कौन सा? C N H two N plus two. अगर आपने एल्काइन लिखे होते तो क्या हो जाता? C N H two N minus two. So they have the same general formula. दूसरा क्या आ जाएगा? They have same general formula. ठीक है, तीसरा क्या आ जाएगा, देखो वेरी इंपॉर्टेंटली एक पैटर्न इसमें ऑब्जर्व करना। Third point is important. Pattern क्या ऑब्जर्व करोगे? सी एच फोर और सी टू एच सिक्स में अगर इन दोनों की मैं बात करूं तो कितना डिफरेंस आ रहा है? एक कार्बन का डिफरेंस है और दो हाइड्रोजन का डिफरेंस है, यानी सी एच टू ग्रुप का डिफरेंस है। सी टू एच सिक्स और सी थ्री एच एट, देखो इन दोनों में कितना डिफरेंस आ रहा है, फिर से एक कार्बन का, दो हाइड्रोजन का। और आप बाकी में भी चेक कर सकते हो, किसी भी दो कॉन्जिक्यूटिव होमोलॉग्स, कॉन्जिक्यूटिव मतलब जो एक के बाद एक आ रहे हैं, ठीक है, दो कॉन्जिक्यूटिव होमोलॉग्स में किस ग्रुप का डिफरेंस होता है? सी एच टू ग्रुप का डिफरेंस होता है। और ये आप कोई भी एग्जांपल लेकर कर सकते हो। आपने एक लेट से लिखा C five H ten, general फॉर्मूले से समझ जाओगे मैम ने क्या लिखा है, एल्कीन लिखा है C N H two N. मैंने लिखा सी सिक्स एच ट्वेल्व, इसमें भी आप देखो सी एच टू का डिफरेंस है। तो ये किसी भी homologous series पर क्या है, एप्लीकेबल पॉइंट है। इनफैक्ट ये सारे जनरल पॉइंट्स ही मैं लिखवा रही हूँ आपको। तो दो कॉन्जिक्यूटिव होमोलॉग्स के बीच में कितने का डिफरेंस आता है, सी एच टू ग्रुप का डिफरेंस आता है। तो थर्ड पॉइंट इंपॉर्टेंट मार्क करके लिखना बच्चों, व्हाट के two consecutive homologues, two consecutive homologues differ by, differ by CH2 group.
Differ by a CH2 group. उनमें कितने का डिफरेंस होता है? CH2 group का डिफरेंस होता है। और क्योंकि CH2 group का डिफरेंस होता है इसलिए उनके मास में कितना डिफरेंस आएगा? कार्बन का एक एटम है तो मास हो गया 12, हाइड्रोजन के दो एटम है, हर एक हाइड्रोजन का मास होता है 1, इधर हो गया टोटल 2, टोटल हो गया 14। तो दो कॉन्सेक्यूटिव का मास का डिफरेंस कितना होगा? क्योंकि CH2 group का डिफरेंस है तो मास का डिफरेंस भी 14 यूनिट्स का ही होगा। आप चाहो तो बेशक कैलकुलेट करके देख लेना। Any two, you can take any two consecutive members, of course because they differing by CH2 unit, जिनके मास में कितना डिफरेंस होगा? अ, 14 यूनिट्स के डिफरेंस के बराबर होगा। ठीक है, तो the molecular mass, molecular mass of two consecutive homologues, of two consecutive homologues differ by, differ by 14 units. कितना डिफरेंस होता है? 14 यूनिट्स का डिफरेंस होता है। तो आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं। अगर आपने मीथेन का एक कैलकुलेट कर लिया, कितना हो गया? 12 प्लस 4 यानी 16, तो इसमें 14 और ऐड करो और किसका आ जाएगा? सी टू एच सिक्स का आ जाएगा। उसमें और 14 ऐड करो, नेक्स्ट का आ जाएगा। इस तरीके से चलेगा। चलो नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं। कितने पॉइंट्स हो गए? 4 पॉइंट्स हो गए। नेक्स्ट पॉइंट लिख लेते हैं। फिफ्थ पॉइंट जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, they have similar chemical properties, they have similar chemical properties. भाई सारे ही एल्केन्स हैं तो सभी क्या करेंगे? सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन शो करते हैं, एडिशन रिएक्शन शो नहीं करते क्योंकि सारे सैचुरेटेड हैं। तो इस तरीके से इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज क्या रहती हैं? सिमिलर रहती हैं। और इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज को क्या हो जाता है भाई? Physical properties change gradually, physical properties change gradually, ठीक है, क्योंकि मास चेंज हो रहा है, अरेंजमेंट चेंज होगा, तो फिजिकल प्रॉपर्टीज चेंज ग्रेजुअली। ठीक, और क्या लिख सकते हैं? क्योंकि केमिकली ये सिमिलर है इसीलिए इनका मेथड ऑफ प्रिपरेशन भी क्या होता है? सिमिलर होता है। So they can be prepared, the homologues can be prepared, homologues can be prepared by common methods. क्योंकि सिमिलर है, रिएक्शन सिमिलर शो करते हैं, तो they can be prepared by common methods. ठीक है, ये आगे हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि एल्केन्स को हम कैसे बनाते हैं। एल्केन्स को, सारे एल्केन्स को आप एक कॉमन मेथड से बना सकते हो by decarboxylation of sodium salt of acid. ठीक है, तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, किसी भी एल्केन का सिंथेसिस कर सकते हैं। तो क्योंकि वो सारे सिमिलर हैं तो हम उनको कॉमन मेथड से प्रिपेयर कर सकते हैं। ये जनरल प्रॉपर्टीज हो गई किसकी? होमोलॉग्स की, यानी homologous series की। तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। चीज़ बहुत ईजी है, लेकिन बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत छोटा नहीं लेकिन बहुत लंबा भी नहीं, एक मॉडरेट अमाउंट का जो नंबर का है मार्क्स का क्वेश्चन आ जाता है homologous series पर।
बहुत सिंपल सा क्वेश्चन बनता है, define homologous series and write the general characteristics. हद से हद बता देगा राइट टू मेन कैरेक्टरिस्टिक्स। तो ये बच्चों बात ध्यान में रखना, अगर आपको सिलेक्ट करना इन सारे पॉइंट्स में से तो ये सी एच टू वाला पॉइंट तो लिखना ही लिखना है, ये वाला पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको सिलेक्टिवली कोई पॉइंट लिखना है तो सबसे पहला पॉइंट क्या लिखना, सी एच टू वाला पॉइंट ही लिखना, राइट। आ, आपके जो कमेंट्स हैं वो मैं रीड कर रही हूँ, मैंने काफ़ी सारे कमेंट्स पर रिप्लाई भी किया है, तो keep commenting, keep sharing your doubts, और आपका जो भी फीडबैक है कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालेगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye, thank you.